Good morning students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में आपको दक्षिण भारत में जो शिल्प और उद्योग धंधे हैं उनके बारे में जानकारी प्रदान करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, प्राचीन कालीन जो दक्षिणी भारत है उसके बारे में हमने आपको काफ़ी कुछ पढ़ाया है, जैसे कि दक्षिण भारत का जो भौगोलिक जो भौगोलिक यहाँ की जो बनावट है उसके बारे में, और दक्षिण भारत का इतिहास कहाँ से प्रारंभ होता है इन सब के बारे में, दक्षिणी भारत का समाज कैसा था, इन सब बातों के बारे में हमने आपको काफ़ी कुछ पढ़ाया है। एग्जाम की दृष्टि से ये जो टॉपिक है बहुत ही महत्वपूर्ण है, अतः आप हमारे वीडियोज़ को बार बार देखें और यदि कोई भी सुझाव आप लोगों के पास हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए पढ़ते हैं दक्षिण भारत में शिल्प तथा उद्योग धंधे। दक्षिण भारत में कृषि कर्म, तो कृषि कर्म हमने पहले वाले वीडियो में पढ़ लिया था। तो जो दक्षिण भारत है इसमें कृषि कर्म के साथ साथ संगम काल के बाद विविध प्रकार के शिल्पों तथा उद्योग धंधों का प्रचलन हुआ था। दक्षिण के आर्थिक समृद्धि में इनका भी महत्वपूर्ण योगदान रहा। तो जो शिल्प और उद्योग है इनका आर्थिक समृद्धि में भी महत्वपूर्ण योगदान रहा था। यहाँ का सबसे प्रमुख उद्योग वस्त्रोद्योग था। तो दक्षिणी भारत का सबसे प्रमुख उद्योग कौन सा था? वस्त्रोद्योग था। देश के विभिन्न भागों में उत्तम प्रकार के सूती तथा रेशमी वस्त्रों का निर्माण किया जाता था। गुजरात, बरार, तेलंगाना, नागपट्टम, मूल स्थान, कलिंग, मालाबार तट, वारंगल आदि में बढ़िया किस्म के सूती और रेशमी वस्त्रों का निर्माण किया जाता था। वारंगल में अच्छी अच्छी दरियां बनाई जाती थी। वस्त्रों के अलावा विभिन्न प्रकार की धातुओं जैसे सोना, चांदी, तांबा, लोहा, सीसा, पीतल, टिन, टिन आदि की सहायता से अस्त्र शस्त्र, बर्तन, आभूषण आदि तैयार किए जाते थे। प्रमुखतः लोहे के मतलब ज़्यादातर जो ये आपके अस्त्र शस्त्र हैं, बर्तन हैं, आभूषण वगैरह, ये लोहे के बनते थे। पालनाड इनके निर्माण का मुख्य केंद्र था। चोलों के समय में कांस्य की सुंदर मूर्तियों का निर्माण किया जाता था। सोने चांदी के सुंदर आभूषण बनाए जाते थे। मणियों के हार तथा आभूषण भी बनते थे। गोलकुण्डा तथा किडेड में हीरे की खानें थी। मार्को पोलो के विवरण से पता चलता है कि वारंगल में हीरा अधिक मात्रा में उपलब्ध था। तो जो एक मार्को पोलो नाम का एक विदेशी था, उसके विवरण से पता चलता है कि जो वारंगल है उसमें हीरा सबसे ज़्यादा मात्रा में होता था।
चोलों के समय में हीरा, मणि तथा मोतियों से विविध प्रकार के आभूषणों को बनाने का उद्योग अत्यंत विकसित था। समुद्री इलाकों में नमक बनाने का उद्योग भी प्रचलित था। इसके अलावा विभिन्न स्थानों में अन्य कई प्रकार के छोटे मोटे उद्योग धंधे जैसे बढ़ईगिरी, टोकरी बनाना, तेल पेरना, पत्थर काटना, चमड़े का काम, बर्तन बनाना आदि भी प्रचलित थे। ठीक है, तो ये तो था दक्षिणी भारत में जो शिल्प जो उद्योग था उसके बारे में। अब देखिएगा आता है श्रेणी, तो कई बार पूछ लेते हैं एग्जाम में श्रेणी किसे कहते हैं। तो देखिएगा विभिन्न शिल्पियों के संगठन को ही श्रेणी कहा जाता था। श्रेणी एक ही प्रकार के व्यवसाय अथवा उद्योग करने वाले व्यक्तियों की संस्था होती थी। प्राचीन भारत के आर्थिक जीवन में श्रेणियों की भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण होती थी। व्यापार का नियंत्रण वस्तुतः है श्रेणी के हाथों में ही था। ये उत्पादन वाले स्थानों से वस्तुओं को खरीदकर बड़े पैमाने पर उनकी बिक्री की व्यवस्था करती थी। ठीक है, उनके द्वारा आंतरिक तथा बाह्य दोनों व्यापार किए जाते थे। दक्षिण भारत के कई लेखों में श्रेणियों का उल्लेख मिलता है। चालुक्य विक्रमादित्य के लक्ष्मणेश्वर लेख जो 725 ईस्वी का है में तांबे तथा कांसे का काम करने वाली एक श्रेणी का उल्लेख मिलता है। बताया गया है कि कार्तिक महीने में सभी वर्गों के लोग इसमें कर जमा करते थे। राष्ट्रकूट शासक कृष्ण द्वितीय के मूल गुंडी लेख में 360 नगरों की श्रेणियों का उल्लेख मिलता है। चोल शासक राजाधिराज के एक लेख से ज्ञात होता है कि कांची तथा उसके आसपास के 24 नगरों के तेली संघ ने मंदिर में एकत्र होकर यह प्रस्ताव पारित किया कि कांची मंदिर में दीप तथा बलि का प्रबंध तिरुकयूर के तेली संघ द्वारा किया जाना चाहिए। चालुक्य विक्रमादित्य छठे के एक लेख से पता चलता है कि विभिन्न श्रेणियों के द्वारा किया जाना चाहिए। विभिन्न श्रेणियों के द्वारा व्यापार का जो आ, मतलब संगठन है वो किया जाना चाहिए। चालुक्य विक्रमादित्य छठे के एक लेख से पता चलता है कि विभिन्न श्रेणियों के 120 सदस्यों द्वारा एहूर के कंपटेश्वर मंदिर को दान दिया गया था। ठीक है, अब देखिएगा श्रेणी धर्म अर्थात श्रेणियों का क्या काम था। तो देखिएगा बारहवीं तेरहवीं शताब्दी के कई लेख जुलाहों, कुम्हारों, तेलियों आदि की श्रेणियां तथा उनके कार्यों का उल्लेख करते हैं। इनसे सूचित होता है कि दक्षिण में ये संगठन निर्विघ्न रूप से अपना कार्य कर रहे थे। श्रेणियों के अपने अलग नियम होते थे जिन्हें श्रेणी धर्म कहा जाता था। ठीक है, राज्य की ओर से इन्हें मान्यता प्राप्त थी। राजा का यह कर्तव्य था कि वह श्रेणी धर्म का सम्मान करे। बृहस्पति का कथन है कि श्रेणी के प्रधान धर्म के अनुसार अपने सदस्यों के साथ कड़ा या मृदु जैसा भी व्यवहार करे, उसे राजा को अनुमोदित करना चाहिए। मनु ने कहा कि राजा को जाति, धर्म, कुल कुल धर्म, जनपद धर्म, श्रेणी धर्म की भली भांति छानबीन करने के बाद ही उनके अनुकूल अपने राजकीय नियमों की स्थापना करनी चाहिए। अर्थशास्त्र में पता चलता है कि राजा को श्रेणी धर्म का आदर करना चाहिए। नारद, विष्णु, याज्ञवल्क्य आदि स्मृतिकारों ने राजा को उपदेश दिया है कि वह संघों में प्रचलित रीति रिवाजों का पालन करवाए। बृहस्पति ने चेतावनी दी है कि यदि देशाचार, जात्याचार और कुलाचार का पालन नहीं होता तो प्रजा में असंतोष फैलेगा और उससे संपत्ति कम होगी। ठीक है, इन उदाहरणों से स्पष्ट होता है कि श्रेणियां अपनी इच्छानुसार कार्य करने के लिए स्वतंत्र थी और राजा को उनका निर्णय स्वीकार करना पड़ता था। केवल कुछ विशेष पारस्परिक विवाद होने अथवा किसी सदस्य द्वारा संघ को हानि पहुंचाने का प्रयास करने पर उत्पन्न होती थी। ऐसा लगता है कि श्रेणी के प्रधान द्वारा दंडित कोई भी राजा के पास अपील कर सकता था तथा यह प्रमाणित हो जाने पर कि अध्यक्ष का व्यवहार नियम विरुद्ध है, राजा उसे रोकता अथवा आवश्यकता पड़ने पर दंड दे सकता था। ठीक है ना। किंतु इस प्रकार की परिस्थिति बहुत कम उत्पन्न होती थी। सामान्य परिस्थिति में श्रेणियां पर्याप्त स्वायत्तता का उपभोग करती थी। श्रेणियों के पास अपने न्यायालय तथा अपनी सेना होती थी। वे बैंकों का भी कार्य करती थी। दक्षिण भारत के व्यापारी अपने सामूहिक संगठन के लिए भी विख्यात थे। विक्रमादित्य षष्ठ तथा तैल द्वितीय कालीन निदुगंडी लेख में 505 व्यापारियों के एक संगठन द्वारा धार्मिक उद्देश्य से विभिन्न वस्तुएं दान में दिए जाने का उल्लेख मिलता है। जटावर्मन वीर पांडे के एक लेख से पता चलता है कि उन्यासी मंडलों के उपविभागों के व्यापारियों ने एक सभा में एकत्र होकर पर्ण से होने वाली आय का एक भाग मंदिर जीर्णोद्धार के लिए अलग रखने का फैसला किया था। ये वो लेख जो एक हजार सतहत्तर ईस्वी से का है, इससे पता चलता है कि शिवपुर के व्यापारियों के संगठन में 25% ब्याज पर धन जमा किया गया था। विक्रम चोलकालीन तिरुमुरुगनपुंडी के एक मंदिर में खुदे हुए लेख में एक व्यापारी संघ का स्पष्ट उल्लेख मिलता है जो समस्त दक्षिण भारत में फैला हुआ था और उसमें 500 सदस्य थे।
पश्चिमी चालुक्य नरेश जगदे कमल द्वितीय कालीन एक लेख जो 1178 ईस्वी का है, से पता चलता है कि दक्षिणी ऐहोले अथवा वर्तमान ऐहोल में 500 वणिज निवास करते थे। बहुत से व्यापारिक केंद्र दक्षिण के ऐहोले कहे जाते थे। तो ऐहोले किसे कहा जाता था? जो दक्षिण के जो व्यापारिक केंद्र थे उनको ऐहोले कहा जाता था। इनसे मुख्य श्रेणी की शाखाओं का बोध होता है, होता था। <coughs> सॉरी। दक्षिण भारत के विभिन्न लेखों में व्यापारियों के इस सामूहिक संगठन का उल्लेख मिलता है। इसके अलावा हम बणज समाज का उल्लेख पाते हैं जो व्यापारियों के एक व्यापक संगठन का सूचक है। इस संगठन को वल्जियम, वल्जियर, बण, बणजी आदि नाम से भी जाना जाता था। राजेंद्र चोल कालीन एक लेख में इस संगठन की प्रशंसा की गई है। तो देखिए स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने प्राचीन कालीन जो दक्षिणी भारत है उसकी उसके व्यवसाय, शिल्प उद्योग, इन सब बातों के बारे में जानकारी प्राप्त की तथा श्रेणी किसे कहते हैं, श्रेणी धर्म क्या है, इन सब बातों के बारे में जानकारी प्राप्त की। और ये एग्जाम के।